अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। अभी इस वीडियो में आप लोगों का बहुत सारा डाउट है, छुट्टी को लेकर के बहुत सारा आप लोगों का सवाल आ रहा है। kafala, मैंने kafala के ऊपर न जाने कितनी वीडियो बना दी होगी, बट आज भी आप लोगों का वही बेसिक सा क्वेश्चन होता है कि kafala मेरा हो सकता है कि नहीं, मेरा किस कंडीशन में होगा, या फिर इस तरह का बहुत सारा सवाल है। तो सबका इस वीडियो में आप लोग का डाउट क्लियर होगा, हरूफ वाले का क्या हो सकता है या नहीं हो सकता, सब कुछ इस वीडियो में आपको मैं डिटेल में बता दूंगा। बहुत सारा आप लोगों का सवाल है जो मैं देखने वाला हूं इस वीडियो में, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखो। और अभी एक और चीज़ देख लो, 80% से ज़्यादा लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, तो आप लोग वो तो काम कर ही दो चैनल को। अभी आज जितने लोग देख रहे हो वो सब लोग सब्सक्राइब करो, मैं ज़रूर आगे चेक करूँगा कि आप लोगों ने सब्सक्राइब किया या नहीं, और इस वीडियो को लाइक कर सकते हो। चलो यहाँ पे मैं आपका पहला सवाल देख लेता हूँ, और जो भी आप लोग का अदर कोई भी क्वेश्चन होगा आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं कोशिश करूँगा आप सबके जवाब देने की। तो चलो यहाँ पे भाई मेरा मसला हल कर दो, भाई मेरा Iqama valid है, कैसे kafala होगा भाई। चलो मैं बता दूँ, Iqama अगर आप लोगों का valid है, यहाँ पे बहुत सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। जिन लोगों का Iqama valid है, या तो आप सऊदी में आए हुए हो, दो साल एक साल ए, ए, दो साल हो गया है, एक कॉन्ट्रैक्ट पूरा कर लियो, या फिर कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म होने वाला है, या कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है, Qiwa पे कंपनी ने कॉन्ट्रैक्ट किया ही नहीं, ऐसे कंडीशन में आप ट्रांसफ़र ले सकते हो, Iqama valid होगा तब भी, ठीक है। बाकी आपका वर्क परमिट भी एक्सपायर होता है, वर्क परमिट दूसरी चीज़ होती है, वो नहीं जानते हो कैसे चेक करते हैं, मैंने उसके ऊपर वीडियो बनाई है, आप जाके मेरे चैनल पे Qiwa वाली वीडियो देखोगे, फुल इन्फॉर्मेशन जिसमें बताया है मैंने कि वर्क परमिट भी कैसे चेक करते हैं, तो वो वीडियो देखोगे तो आपको पता चल जाए वर्क परमिट भी कैसे चेक होता है। तो वहाँ से आपको पता चल जाए कि हाँ आपका kafala हो सकता है कि नहीं हो सकता। और भी कुछ कंडीशन है, जैसे कि Iqama का मैंने बता दिया, वर्क परमिट का बता दिया, कॉन्ट्रैक्ट का बता दिया। अब अगर आपका आपका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म है तब भी हो सकता है, Qiwa पे अगर पहले से था अभी ख़त्म हो गया तब भी हो सकता है। यहाँ पे एक बात और मैं ऐड करना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग मुझसे बोलते हैं भाई मेरा कॉन्ट्रैक्ट जो है फिर से दो साल का हो गया, अब मैं क्या करूँ, मुझे kafala लेना था, अब मैं ले नहीं सकता क्योंकि कंपनी ने जो है मेरा कॉन्ट्रैक्ट को ऑटो रिन्यूअल कर दिया। तो एक बात आप लोग ध्यान से सुन लो, छुट्टी जाने वाले हो या फिर छुट्टी नहीं नहीं मतलब कि फाइनल एग्जिट जाने वाले हो, या फिर कंपनी में kafala लेने वाले हो दूसरी कंपनी में, या फिर सैलरी इंक्रीमेंट का कोई भी इशू है, सैलरी कम दे रही है कंपनी, आपको बढ़वानी है, तो ये सब के लिए जो आपको दो महीना पहले ही बेसिक जो डेट होता है कॉन्ट्रैक्ट का सबका लगभग दो महीना होता है, किसी का तीस दिन भी होता है और किसी का नाइन्टी डेज भी होता है। तो दो महीना पहले आपको कम से कम जो है कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट करना है। अगर दो महीना हो उससे ज़्यादा नहीं है, कम बचा है, तो आपका टर्मिनेट भी नहीं हुआ। तो ये बात ध्यान रखना, आप लोग टर्मिनेट कर देना, नहीं करोगे बाद में आपका contract auto renewal जितने साल का था पहले उतने साल के लिए ही हो जाएगा। तो ये बात अपने ध्यान रखना, बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है, अपने दोस्तों से शेयर करना और वीडियो को उम्मीद है आपने लाइक कर दिया होगा। दूसरा सवाल यहाँ पे मैं देख लेता हूँ, एग्रीमेंट एक साल का है, Iqama expire है तो kafala हो सकता है कि नहीं? चलो मैं बता दूँ, ये एक और प्रॉब्लम होती है, बहुत सारे लोग मुझसे यही सवाल पूछते हैं, भाई मेरा एग्रीमेंट बाकी है और Iqama expire. कोई दिक्कत नहीं है, एग्रीमेंट बाकी है, Iqama expire है, Iqama expire वाले कंडीशन में आप kafala ले सकते हो। बट यहाँ पे मैं बता दूं आपकी कंपनी जो है आपके ऊपर एक्शन भी ले सकती है, क्योंकि आपने एग्रीमेंट पूरा नहीं किया है, कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं किया है। कॉन्ट्रैक्ट का ही मेन यहाँ पे है, कॉन्ट्रैक्ट से ही है। अभी जो भी नियम आया है सब कुछ कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू ही हो रहा है, kafala हो गया या कुछ भी हो रहा है तो आपका कॉन्ट्रैक्ट अगर ख़त्म है तो हो रहा है, नहीं है तो फिर नहीं हो रहा है। बट kafala आप ले सकते हो, इसके लिए कोई नहीं रोक सकता है। बट बाद में हो सकता है आपकी कंपनी बोले मुझे सैलरी पे करो, क्यों आपने सैलरी नहीं दी है, तो ये, ये भी है एक वो अलग सवाल है। भाई मेरा Iqama valid है, kafala हो सकता है, Iqama valid है तो मैंने ऑलरेडी अभी बता दिया। भाई डिप्लोमा सर्टिफिकेट जेरोक्स से होगा सऊदी काउंसिल में, अगर आप रजिस्ट्रेशन का पूछ रहे हो भाई तो डिप्लोमा सर्टिफिकेट जेरोक्स नहीं, आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो है उसको स्कैन करके अपलोड करनी पड़ती है। उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी डिटेल में वीडियो बनाई है और आने वाले दिनों में मैं Facebook पे और अपने Instagram अकाउंट पे रील्स ज़रूर अपलोड करूंगा छोटी-छोटी, जहां पे आप लोगों का डाउट क्लियर होगा। तो मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया तो अभी जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके फॉलो करो। मैं वीडियो को लंबी नहीं करना चाहता, सवाल तो आप लोगों का और भी बहुत सारा है, बट मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर जवाब दूंगा, या फिर अपने दूसरे वाले चैनल पे अगर उसको भी सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना। अभी चलो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, see you in next video.